नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Bharat Jain. स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सब लोगों का हमारे इस YouTube channel Bharat Jain पर। आज का ये वीडियो है वो भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि मेरे सभी वीडियोस इंपॉर्टेंट होते ही है, लेकिन आज के इस वीडियो में मैं करंट सिनेरियो पे बात कर रहा हूं क्योंकि आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि कई जगह पर क्राइम होता है, चोरी होती है, तो चोर करते क्या है, हम लोग कैमराज लगाते हैं, DVR NVR लगाते हैं ताकि उन चोरों को पकड़ा जा सके उस रिकॉर्डिंग के थ्रू। लेकिन होता यह है कि आजकल के जो चोर है वो इतने स्मार्ट हो चुके हैं कि यहाँ पर वो आपका जो DVR और NVR है वो खुद ही उठा के लेके चले जाते हैं। अगर वो लोग उठा के लेके चले गए तो आपके पास में बचा क्या, यानी कि आपके पास में कोई भी तरह का Backup नहीं होता है। जस्ट एक आपको एक स्टोरी शेयर करता हूं कि आज से करीबन सात आठ साल पहले एक मोबाइल की शॉप पे चोरी हुई। अब वो जब मोबाइल की शॉप पे चोरी हुई और वहां से चोर सब चीजें लेके चले गए और वो लोग कैमरा खोल के लेके चले गए थे। अब दूसरे दिन पेपर में न्यूज़ आती है कि वो चोर इतने बेवकूफ़ थे कि उनको ये पता नहीं था कि जो कैमरा, जो रिकॉर्डिंग है वो होती है DVR के अंदर, और वो लोग कैमरा खोल के लेके चले गए और पुलिस के पास में एविडेंस आ गए कौन थे, कितने लोग थे। सेम आठ दिन के बाद में अगेन उसके पास में एक दूसरी दुकान में चोरी होती है और इस बार वो लोग DVR उठा के लेके चले जाते हैं, सीपीयू उठा के लेके चले जाते हैं, कैमरा नहीं उठाते। सो इस तरह की जो प्रॉब्लम्स है वो मार्केट के अंदर आम बात है। अब अगर समझ लो कि आपके पास में कुछ ऐसी प्रीमाइसेस है या फिर आप जिस चीज़ के अंदर डील कर रहे हैं या फिर आपके क्लाइंट जहां पर डील करते हैं वहां पर बहुत ही इंपॉर्टेंट है उस Backup को देखना। तो यहां पर मैं आपको कुछ तरीके बताऊंगा जिस तरह से आप एक्स्ट्रा Backup क्रिएट कर सकते हैं, उन चोरों को चकमा दे सकते हैं। जानना चाहेंगे तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। बहुत ही इजीली कुछ ऐसे स्टेप होंगे जो फ्री होंगे, कुछ ऐसे स्टेप होंगे जो थोड़ा सा कॉस्ट बढ़ाएंगे, क्योंकि ये जो बढ़ी हुई कॉस्ट है वो उस मटेरियल के सामने या फिर उस क्राइम के सामने बिल्कुल भी वैल्यू नहीं रखती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, नोटिफिकेशन बेल की आइकन है उसको आइकन है उसको दबा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। वीडियो को शुरू करते हैं। सो, यहां पर हम लोग बात करते हैं कि जैसे कि आपने कहीं पर कैमरा लगा दिए, कैमरा लगाया, उसके साथ में आपने DVR और NVR भी लगाया है। अब यहां पर मैंने आपको बहुत पहले एक वीडियो बनाकर दिया था जहां पर आप एक DVR या फिर NVR के साथ में एक सेकेंडरी NVR या फिर एक्सवीआर लगा सकते हैं, जहां पर जो रिकॉर्डिंग आपकी फर्स्ट NVR में हो रही है वैसी की वैसी Backup आपके सेकेंड NVR के अंदर या फिर एक्सवीआर के अंदर क्रिएट कर सकते हैं। बस उसको लैन का केबल देना है और एक ऐसी जगह पर रखना है जहां पर हर किसी की पहुंच ना हो। फॉर एग्जांपल कोई भी चोर होगा या फिर कोई भी क्रिमिनल माइंड होगा तो वो लोग क्या करते हैं कि जहां पर टीवी होती है उसके आसपास ढूंढेंगे, या फिर जो आपके आ, केबल्स हैं या जितने भी cctv कैमरास के वो कहां पर इकट्ठे हो रहे हैं, जैसे कि आपके पास में कोई सर्वर है वहां पर इकट्ठे हो रहे हैं तो वो वहां पर जाकर ढूंढेंगे, उनको इजीली वो DVR NVR मिल जाएगा। लेकिन आप यहां पर एक सेकेंडरी NVR या फिर एक्सवीआर आप सीलिंग के अंदर रख सकते हैं। ओनली जस्ट एक लेन का केबल वहां पर लगना है, वो लेन का केबल आप कोई स्विच से कहीं से भी दे सकते हो और आप कनेक्ट कर सकते हैं। ये पहला तरीका है। यहां पर जरूरी नहीं है कि अगर आपने प्राइमरी DVR या फिर NVR के अंदर अगर 4 टेराबाइट की हार्ड ड्राइव रखी है तो सेकेंडरी में भी आप उतनी रखें। आप आपकी सहूलियत के हिसाब से 1 टेराबाइट भी रख सकते हैं, क्योंकि उसका यूज आपको बहुत कम आना है। क्योंकि जब भी अगर चोरी होगी तो आपको 2 या 4 दिन में पता चल जाएगा। यहां पर आपके प्राइमरी DVR के अंदर 1 महीने का Backup था, यहां पर एटलीस्ट आपको 3-4 दिन का Backup मिल जाएगा। सो आपका काम यहां पर इजीली हो सकता है। दूसरा तरीका है, आप यहां पर नास रख सकते हैं। नास क्या होता है? Network attach storage. इसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया था बहुत पहले, जहां पर साइनोलॉजी के नास के बारे में बताया था। ऐसे बहुत सारे क्यूनेप के नास आते हैं जो हमारे DVR या फिर NVR को सपोर्ट करते हैं। आप उसके अंदर भी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, क्योंकि लोगों को अभी फिलहाल ये नहीं पता है कि नास क्या होता है। नास कुछ इस तरह से दिखने वाली डिवाइस है जहां पर आप मल्टीपल लेवल के रख सकते हैं, या फिर आप नॉर्मल नास लेकर भी अगर आपका जो DVR NVR अगर क्यूनेप के मास नास को या फिर किसी और नास को सपोर्ट नहीं करता है तो आप वहां पर एफटीपी सर्वर क्रिएट कर सकते हैं, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, जो आपके कोई भी DVR या फिर NVR के अंदर वो फीचर आता है जिसके थ्रू आप जो भी आपके हार्ड ड्राइव के अंदर फाइल Backup फुटेज बन रहा है वो सभी एक टाइम के बाद में उस दूसरी हार्ड ड्राइव के अंदर उस नास के अंदर शिफ्ट हो जाता है। तीसरी चीज मैं आपको और बता रहा हूं, यहां पर आपका जो कैमरे का सिलेक्शन होगा उसके ऊपर है कि जब भी आपका कैमरे का सिलेक्शन हो, वो जो कैमरे का सिलेक्शन है उसके अंदर आपको जो कैमरे सेलेक्ट करने हैं वो मेमोरी कार्ड इनबिल्ट वाले ले लो। तो उससे क्या होगा कि आपके वहां पर कैमरे लगे हुए हैं, आपकी जो रिकॉर्डिंग है यहां पर आपके ना उसमें NVR में तो हो ही रही है, लेकिन उसके साथ साथ में आपके कैमरे में भी होगी। तो उस वजह से आपके पास में भले 32 चैनल 32 जीबी का उसके अंदर मेमोरी कार्ड लगाओ, लेकिन वो मेमोरी कार्ड भी आपको काफी हद तक अच्छे बेनिफिट्स दे देगा और Backup आपको वहां पर मिल जाएगा। फोर्थ यहां पर बता रहा हूं कि कई जगह पर फॉर एग्जाम्पल की ये मेरा स्टूडियो है और यहां पर मैंने मेरा NVR लगाया हुआ है। अब यहां पर क्या होता है कि जब भी वो चोर आएगा तो इस NVR को उठाकर ले जाने की कोशिश करेगा और वो खुश हो जाएगा कि चलो अब मैंने NVR उठा लिया है या फिर DVR उठा लिया, अब इनके पास में कोई Backup नहीं है। तो आप यहां पर एक स्पाई कैमरा प्लान कर सकते हैं। आपने कई सारी बॉलीवुड मूवीज और हॉलीवुड मूवीज के अंदर देखा होगा कि एक फ्रेम के अंदर एक स्पाई कैमरा लगा हुआ है। तो एटलीस्ट जब अगर वो चोरी हो जाए तो किसने चोरी किया या फिर उस DVR या NVR को किसने बंद किया, वो आप यहां पर फुटेज के थ्रू देख सकते हैं। जो स्पाई कैमरा है काफी सस्ते आपको मिल जाएंगे, करीबन 2-3 हजार रुपए से शुरू होकर आपका जैसा बजट हो, आपकी जैसे रूम की रिक्वायरमेंट हो, उसके अकॉर्डिंग आप एक स्पाई कैमरा ले सकते हैं जिसके अंदर 2 या 3 दिन का Backup भी होगा तो आपके लिए सफिशिएंट है। एक ये भी कारगर तरीका है अगर किसी इस तरह के लोगों को आप पकड़ना चाहते हैं उसके लिए। पांचवी चीज है यहां पर एसएमटीपी की सेटिंग करना। जी हाँ, इसके लिए भी मैंने वीडियो बनाया है, काफी अच्छे से आपको समझाया है कि आप यहां पर क्या कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपका कैमरा नंबर 1 जो अंदर का कैमरा है, अगर कोई भी उसके सामने मोशन होता है, आपने उसके अंदर मोशन डिटेक्शन लगा दिया, उसके अंदर आपने एसएमटीपी सर्वर की सेटिंग कर ली, एसएमटीपी पे जाके उसमें सेट कर लिया। अब समझ लो कि कोई भी रात को आपने उसको ऑन किया 10 बजे से लेके मॉर्निंग में 6 या 8 बजे तक आपने उसको ऑन करके रखा है, जब अपने को लगता है कि इस तरह के हादसे हो सकते हैं। अब यहां पर आप क्या कर सकते हो कि उस कैमरे पे आपने उस चैनल पे एसएमटीपी सेट कर लिया। अब जब भी कोई मोशन उसके सामने होगा तो कैमरा क्या करेगा कि उसका एक स्नैपशॉट लेगा, उस स्नैपशॉट को आपकी ईमेल आईडी के ऊपर मेल कर देगा। तो वो जो ईमेल आईडी है वो तो आपके कंट्रोल में है और वो क्लाउड पे, तो वो जो इमेज है वो आपको चली, आपको मिल जाएगी आपके ईमेल आईडी पे। तो एक ये भी जो तरीका है फ्री ऑफ कॉस्ट का तरीका है, आप इसको भी अच्छे से यूज कर सकते हैं और आप आपके लिए एक एक्स्ट्रा Backup, एक अच्छी Backup फाइल बना सकते हैं एक एविडेंस के लिए। सो ये कुछ तरीके हैं जहां से आप कुछ पैसा इन्वेस्ट करके या फिर फ्री में आपके जो DVR है, NVR है, उसके फीचर्स का यूज करते हुए आप अपने लिए Backup एक्स्ट्रा क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप लोगों को कोई और भी आइडिया है कि और किस तरह से एक्स्ट्रा Backup को क्रिएट किया जा सकता है तो हमारे इस वीडियो के नीचे जो कमेंट बॉक्स है उसके अंदर शेयर करिए, ताकि सभी लोगों को मैक्सिमम इन चीजों का फायदा हो कि आप भी कुछ जानते हैं, क्योंकि हो सकता है कुछ नॉलेज मेरे पास में ना हो या फिर मेरे से स्किप हो गया हो, लेकिन आप लोग भी बहुत ही शाणे हैं और समझदार हैं, तो आप वो चीज मेरे साथ में शेयर करिए ताकि सभी लोगों को इसका बेनिफिट हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पसंद आया हो तो बट ऑब्वियस सिक्योरिटी से रिलेटेड काफी सारे वीडियो है तो उस चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नए वीडियो के अंदर कुछ नई टाइप की टेक्नोलॉजी, नए गैजेट्स और नई टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ में। तब तक आप सब लोगों का तहे दिल से हमारी इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।